डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हमें जैव विविधता जो टॉपिक है उसका दूसरा पॉइंट, जिसका नाम है वैश्विक जैव विविधता, यानी कि पेड़ पौधे और जीव जंतु जो हैं उनमें पूरे विश्व में किस किस प्रकार की प्रजातियां पाई जाती हैं, किस किस प्रकार की विविधताएं पाई जाती हैं, उसके बारे में अपन जानकारी प्राप्त करेंगे। पूरे विश्व की बात हो रही है, यानी कि वैश्विक का मतलब पूरे विश्व की जैव विविधता, कहाँ जैव विविधता अधिक है, कौन से पौधों की जैव विविधता सबसे ज़्यादा अधिक प्रकार की होती है, ठीक है, कौन से जंतुओं की जैव विविधता सबसे अधिक है, ये सारी बातें इसमें शामिल हैं। पूरे विश्व में पाई जाने वाली जैव विविधता के बारे में संपूर्ण सूचना का अभाव है, यानी कि अपन पूरा तो नहीं कर सकते क्योंकि नई नई जातियां बनती रहती हैं और कुछ जातियां लुप्त भी होती रहती हैं, तो अपन बिल्कुल सटीक तो नहीं कह सकते कि इतने पौधों की और इतनी जंतुओं की जैव विविधता पाई जाती है। फिर भी एक अनुमान लगाया जाता है और वो असेसमेंट जो है वो है मिलेनियम इकोसिस्टम असेसमेंट। ठीक है, आपको यहाँ से याद करना है कि मिलेनियम इकोसिस्टम असेसमेंट, यानी कि इसमें ये एक अनुमान लगाया जाता है, इसके अनुसार पृथ्वी पर जीवों की 50 से 300, यानी कि कितनी, 50 से लेकर के 300 लाख प्रजातियां पाई जाती हैं, यानी कि पृथ्वी पर जीवों की इतनी लगभग है, अनुमान है तो, जिसमें से वैज्ञानिक 17 से 20 लाख प्रजातियों को ही पहचान पाए हैं। यानी कि 50 से 300 लाख के बीच में प्रजातियां हैं और उसमें से केवल 17 से 20 लाख प्रजाति ही वैज्ञानिक खोज पाए हैं। कहने का मतलब पृथ्वी पर तो मौजूद हैं इतनी लगभग, परंतु उसमें से हम इतने को ही पहचान पाए हैं। पृथ्वी पर पाई जाने वाली जैव विविधता का वितरण असमान है, यानी पूरी पृथ्वी की अपन बात करें तो कहीं पर ज्यादा है जैव विविधता, कहीं पर कम है। तो भूमध्य रेखा जैव विविधता में संपन्न क्षेत्रों में से है, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, आपको ये याद, याद रखनी है। देखो अपनी पृथ्वी जो इस प्रकार से ग्लोब की तरह आपने देखा होगा गोल है, और इसके बीचों बीच ये जो रेखा है इसका नाम है भूमध्य रेखा। क्या नाम है? भूमध्य। नाम ही क्या है? भू यानी कि मिट्टी, भूमि, और मध्य यानी कि बीच में, ठीक है। इसको भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा भी कहते हैं, एक ही बात है। तो यहाँ पर ये जो भूमध्य रेखा है इसके आसपास जो ये क्षेत्र है इसके ऊपर और नीचे वाला, यानी कि उत्तरी गोलार्ध में, ठीक है, और नीचे दक्षिणी गोलार्ध में, यहाँ सबसे ज्यादा जैव विविधता पाई जाती है। तो क्या लिखा है? भूमध्य रेखा जैव विविधता से संपन्न क्षेत्रों में से है। जैसे जैसे हम भूमध्य रेखा से दूर जाते हैं, दूर किधर, यानी कि उत्तरी ध्रुव की ओर या फिर दक्षिणी ध्रुव की ओर इधर जाते हैं, वैसे वैसे जैव विविधता कम होती जाती है। इस क्षेत्रों में जैव विविधता कम हो जाएगी, इधर भी कम हो जाएगी, दक्षिणी में भी कम हो जाएगी।
वनस्पतियों की दृष्टि से मध्य और दक्षिणी अमेरिका, अब देखो यहाँ पर देशों की बात हो रही है, वैसे अपन इसको ये कहें तो कि महाद्वीप की बात कहें तो ठीक है, पूरे विश्व को सात महाद्वीपों में बांटा है। तो वनस्पतियों की दृष्टि से तो मध्य और दक्षिणी अमेरिका, ठीक है, देखो अमेरिका एक तो उत्तरी अमेरिका है, एक दक्षिणी अमेरिका है, और उन दोनों के बीच में कौन सी है, मध्य अमेरिका, ठीक है, जो अमेरिका दोनों के बीच का जो मध्य का भाग है, तो मध्य और दक्षिणी अमेरिका के अंदर सबसे ज्यादा वनस्पतियों की विविधता पाई जाती है। तथा दक्षिणी पूर्वी एशिया, एशिया की बात करें, एशिया महाद्वीप है, तो दक्षिणी पूर्वी वाला जो भाग है एशिया का वो काफी धनी है, धनी का मतलब वहां पर जैव विविधता खूब प्रकार की पाई जाती है। जहां पृथ्वी के अधिकांश उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं, यानी कि यहाँ पर अधिकांश उष्णकटिबंधीय वन है। विश्व के लगभग दो तिहाई वनस्पति प्रजातियां, कशेरुकी प्राणियों की तीस प्रतिशत तथा कीटों की नब्बे प्रतिशत प्रजातियां इन्हीं क्षेत्रों में मिलती हैं। तो ये जो क्षेत्रों की बात हो रही है अपनी मध्य दक्षिणी अमेरिका और दक्षिणी पूर्वी एशिया, इनके अंदर लगभग यानी कि कशेरुकी प्राणी, कशेरुकी प्राणी का मतलब है जिसमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, ठीक है, तो इनमें तीस प्रतिशत प्रजातियां, कीटों की नब्बे प्रतिशत प्रजातियां आदि इनमें पाई जाती हैं। आगे है जिसका क्षेत्रफल पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल का मात्र सात प्रतिशत है, ठीक है, कितना है लगभग पूरे, क्योंकि हम जानते हैं कि इसका जो क्षेत्रफल है वो सात प्रतिशत मात्र इसका है। आगे है पर्यावरण एवं वन मंत्रालय भारत सरकार की वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे की रिपोर्ट के अनुसार विश्व स्तर पर पाई जाने वाली वनस्पतियों एवं जीवों की प्रजातियों का विवरण निम्न चित्रों से समझा जा सकता है। देखो अपनी जो भारत सरकार की जो पर्यावरण और वन मंत्रालय जो है उसके द्वारा उन्नीस सौ निन्यानवे के अंदर एक रिपोर्ट जारी की थी, उसमें बताया गया था कि पेड़ पौधों के अंदर तो कौन सी कितनी कितनी जैव विविधताएं पाई जाती हैं और जंतुओं के अंदर कितनी जैव विविधताएं हैं। तो पादप जगत की बात करें, पेड़ पौधों की बात करें, वनस्पतियों की बात करें, तो सबसे ज्यादा वनस्पति जो है उसमें जैव विविधता पाई जाती है अपनी जो है दो लाख पचास हजार प्रकार के पौधे पाए जाते हैं, आवृतबीजी पौधे, ठीक है। जो हम चारों तरफ देखते हैं जो अधिकांश पौधे हैं वो सारे आवृतबीजी पौधे ही हैं, जैसे आम है, बरगद है, नीम है, बबूल है, ठीक है, शीशम है, सागवान है, खेजड़ी है, रोहिड़ा है, ये सारे क्या हैं, अर्जुन का पेड़ है, ये सफेदा है जिसको यूकेलिप्टस भी कहते हैं, बेर है, ये सारे पौधे आवृतबीजी पौधे ही हैं, ठीक है। अधिकांश जो सब्जियां फल वगैरह अपन खाते हैं वो सारे के सारे आवृतबीजी हैं, ठीक। तो लगभग दो लाख पचास हजार प्रजातियां इसकी जैव विविधताओं की अपन देखते हैं, प्रजातियां हैं दो लाख पचास हजार प्रकार की, ठीक है। तो ये जैव विविधता होगी सबसे ज्यादा आवृतबीजी पादपों के अंदर आवृतबीजी है। तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि पादप जगत के अंदर सर्वाधिक जैव विविधता किसमें देखने को मिलती है, तो आवृतबीजी पादपों में देखने को मिलती है। ठीक वैसे ही जंतुओं की बात करें अपन, तो जंतुओं के अंदर सबसे ज्यादा जैव विविधता जो है वो देखने को मिलती है आर्थ्रोपोडा संघ के प्राणियों में। आर्थ्रोपोडा जो संघ के जीव उनके अंदर नौ लाख सत्तासी हजार चार सौ उनचास। तो ये इस प्रकार से सबसे ज्यादा जैव विविधता आर्थ्रोपोडा के अंदर जो है कीड़े मकोड़े, कीट मकोड़े जो है वो आते हैं सारे के सारे, ठीक है। तो सबसे ज्यादा इनमें देखने को मिलती है। तो हमें ये थोड़ा सा इसको याद रखना इसी प्रकार से कि कौन कौन सी किस किस की सबसे ज्यादा पाई जाती हैं जैव विविधता जंतुओं में और पौधों में। तो इस प्रकार से हमने इस वीडियो में विश्व के अंदर जो जैव विविधता है उसके बारे में जानकारी प्राप्त की और अगले वीडियो में हम समझेंगे भारत की जैव विविधता के बारे में कि भारत के अंदर कौन कौन से पेड़ पौधे जीव जंतु जो है उनकी जैव विविधता कहाँ कहाँ अधिक पाई जाती है, उसके बारे में हम अगले वीडियो के अंदर जानकारी प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।